नमस्कार, आप सबका स्वागत है let's crack UPSC CSE Hindi में। मैं Lalit Yadav अपनी धुआंधार रिवीजन सीरीज में आप सबका वेलकम करता हूं। और आज हम बात करेंगे संघीय व्यवस्था की। और डिटेल में अगर आपको क्लासेस चाहिए तो डिटेल में मैं ऑलरेडी यूट्यूब पर करवा चुका हूं, आप जाकर के देख लेना, लाइन बाय लाइन डिटेल में वो सारी क्लासेस मिल जाएंगी। यहाँ पर हमारा पर्पज़ है आपको एग्जाम से पहले एक जल्दी से एक चीज़ों के बारे में क्विक रिवीजन जो है वो आपका हो जाए। उस क्विक रिवीजन के लिए, एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग के लिए आपकी ये क्लासेस हैं। चलिए तो हम संघीय व्यवस्था के बारे में स्टार्ट करते हैं बिना कोई देर किए। और जरा जोश बताइए कैसा है भाई जोश, हाउस द जोश, जिंदा है कि नहीं? एक हाई जोश आप सबके अंदर होना बहुत जरूरी है। जब भी हम सरकार की बात करते हैं तो राष्ट्रीय सरकार और क्षेत्रीय सरकार के संबंधों के आधार पर है ना, उनको दो भागों में विभाजित किया जाता है। एक जिसको बोला जाता है एकल और दूसरा वो जिसको बोला जाता है संघीय। अब जब हम परिभाषा के अंतर्गत अगर देखें कि एकल या एकात्मक सरकार क्या है, तो एकात्मक सरकार वो होती है जिसमें समस्त शक्तियां केंद्रीय सरकार के पास होती हैं, है ना। एकात्मक सरकार बेसिकली जिसमें सारे के सारे काम भी सेंट्रल गवर्नमेंट करेगी, सारी की सारी पावर भी सेंट्रल गवर्नमेंट के पास है, बाकी किसी भी प्रकार की सरकारों के पास कोई अधिकार या शक्तियां नहीं है। जब हम बात करते हैं संघीय सरकार की, तो संघीय सरकार में क्या होता है, जो पावर है, शक्तियां हैं, उसका विभा-, विभाजन होता है। केंद्र के पास भी शक्तियां होती हैं और राज्य की सरकारें जो हैं उनके पास भी शक्तियां होती हैं, यानी कि दोनों के बीच में बंटवारा किया जाता है। अब जब हम बात करते हैं तो ब्रिटेन, फ्रांस, जापान, चीन, Italy, Belgium, Norway, Sweden, Spain, ये ऐसे देश हैं जहां पर एकात्मक स्वरूप की सरकार है आपको देखने को मिलेगी, यानी कि सेंटर के पास सारी की सारी पावर है, सेंटर जो चाहेगा वो कर सकता है। वहीं दूसरी तरफ अगर हम बात करते हैं संघीय व्यवस्था की, तो America, Australia, Switzerland, Canada, Brazil, ये ऐसे देश हैं जहां पर संघीय ढांचा है, संघीय मॉडल है, यानी कि केंद्र भी है एक और राज्य की सरकारें भी हैं और उनके बीच में शक्तियों का बंटवारा भी है और वो मिलकर के कार्य करते हैं। ठीक है, तो इन दोनों प्रकार की चीजें किस तरीके से आती है इसको हम देखने से पहले हम जानेंगे कि संघ शासन बनता कैसे, संघीय व्यवस्था अपनाए जाने के कारण क्या होते हैं, भारत ने संघीय व्यवस्था क्यों अपनाई। ठीक है, आप कई सारों के मन में ये सवाल हो सकता है ना कि यार भारत में हम एकात्मक, आमतौर पर आप देखो कि केंद्र के पास ज्यादा पावर है तो सब लोग कह सकते कहते हैं, कई बार माइंड में सवाल आता है कि भाई संघीय व्यवस्था अपनाई क्यों, हमें तो एकात्मक व्यवस्था अपना लेनी चाहिए थी, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। तो उसके कुछ कारण हैं, उसको कारण को जानने से पहले आपको समझना पड़ेगा कि संघ शासन किन आधार पर निर्मित होता है। तो दो फैक्टर होते हैं, दो रूप होते हैं, जिसको एक को बोलते हैं एकीकरण और दूसरे को बोलते हैं विभेदीकरण। ठीक है, एकीकरण और विभेदीकरण, इसको इंग्लिश में भी मैं आपको बता देता हूं, इंटीग्रेशन बोला जाता है एकीकरण को, विभेदीकरण को बोला जाता है डिसइंटीग्रेशन।
संघ सरकार के बनने के दो तरीके हैं। अब इस चीज को समझिए क्या है। सबसे पहले तो अगर हम बात करते हैं, जो पहला वाला मामले में क्या होता है, सैनिक कमजोरी वाले या आर्थिक रूप से पिछड़े राज्य मिलकर एक बड़े व मजबूत संघ का निर्माण करते हैं, उदाहरण के लिए अमेरिका। इस तरीके से समझिए, मान लीजिए कुछ देश हैं, छोटे-छोटे देश हैं, ठीक है, छोटे, जैसे अमेरिका का निर्माण भी हो वो ऐसे ही था। मान लेते हैं छोटे-छोटे देश हैं, आपस में एक दूसरे के साथ सीमा शेयर करते हैं, एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं, सारे स्वतंत्र देश हैं, लेकिन मजबूत नहीं है, पावरफुल नहीं है, शक्तिशाली नहीं है। अब ऐसे में कोई भी दूसरा पावरफुल बड़ा देश है, बड़ी कंट्री है, मान लेते हैं एक राज्य एक देश है, ये इतनी बड़ी सक-, इतने बड़े साइज का है, इतने बड़े विशाल पावर का है। अब ये आता है जब मर्जी किसी भी राज्य, किसी भी देश के अंदर ऊपर हमला करता है, कब्जा कर लेता है, लूट करके चला जाता है। ये अकेले दम पर उसका मुकाबला नहीं कर सकते। लेकिन अगर ये सारे देश जो अलग-अलग थे ये एक साथ एकजुट हो जाएं, एक मिल जाए और ये बोले कि भाई हम एक अपना एक कंप्लीट सब लोग मिल करके फिर एक देश बनाते हैं और हम उसका हिस्सा बन जाते हैं, तो वो संघ बन जाता है, एकीकरण वाला संघ। यानी कि जो कमजोर देश थे वो आपस में मिलकर के उन्होंने एक देश बना लिया, बाकी उसके इकाइयां बन गई, ठीक है। तो ऐसे में जब ये कंप्लीट एक देश बन जाएगा तब इसका ये जो बड़े विशाल देश था इसके ऊपर हमला करना, इनको लूटना आसान थोड़ी रहेगा, क्योंकि अब ये सब लोग मिलकर के उसका मुकाबला करेंगे, हर तरीके से मुकाबला करेंगे, ठीक है। तो इनका विकास भी तेज होगा, इनकी सुरक्षा भी मजबूत होगी, तो हर चीज में मामले में ये ज्यादा बेहतर होता चला जाएगा। अमेरिका के साथ ऐसा ही हुआ था, पहले कुछ छोटे-छोटे से देश थे, उन देशों ने आपस में मिल करके ये निर्णय लिया कि हम एक देश बड़ा बनाते हैं ताकि कोई दूसरे लोग आकर के हम पर कब्जा ना कर सके, इसीलिए इसका नाम बोला जाता है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, ठीक है, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। अब दूसरे की बात करते हैं जिसमें बोला जाता है विभेदीकरण। ये तो हो गया एकीकरण, अलग-अलग को एक मिला दिया। अब बात कर लेते हैं विभेदीकरण की। विभेदीकरण का मतलब क्या होता है कि जब बड़ा एकीकृत राज्य संघ में परिवर्तित हो जाए, ठीक है, कनाडा, जैसे कनाडा हुआ या भारत हुआ, यानी कि एक देश है, ये एक देश है, ये बड़ा सा देश है, लेकिन प्रॉब्लम ये हो रही है कि जब ये देश है ना, तो इस देश में कई सारे ऐसे हिस्से रहते हैं इतनी दूर दूर तक कि वहां पर प्रशासन करना बड़ा मुश्किल हो जाता है, एक ही सरकार उनको संभाल नहीं सकती है, ठीक है, और वो हर एरिया के विकास के लिए ढंग से उनकी आवश्यकताओं के अनुसार, उनकी जरूरत के अनुसार उनको मदद नहीं पहुंचा सकती है। तो ऐसे में क्या किया जाता है कि ये देश क्या करेगा, ये करेगा भाई अपने अंदर कुछ राज्यों का निर्माण कर लेगा कि ये लो भाई ये छोटे-छोटे राज्य बना लिए, अब इन राज्यों की भी सरकारें बना दी, अब इसमें भी प्रशासन का व्यवस्था कर दी, अब वो राज्यों की सरकारें अपने अपने क्षेत्र विशेष पर ज्यादा ध्यान दे पाएंगी, ज्यादा अच्छे से डेवलपमेंट हो पाएगा, ज्यादा अच्छे से विकास हो पाएगा।
तो ये होता है एकीकृत राज्य जो संघ में परिवर्तित हो जाता है। कनाडा इसी तरीके से था, भारत भी कनाडा के तरीके से ही चला है। जब कनाडा का मॉडल था, भारत ने संघीय व्यवस्था के मामले में उसी को ही अपनाया है, उसी से ही प्रेरणा लेकर के हमने बनाया। अब विश्व का पहला, आपको कई बार सवाल आ जाता है कि पहला संघ कौन सा है, तो आपको ध्यान रख में रखना है, पहला और प्राचीनतम संघ जो है वो अमेरिका है, वो रहा है। तो कभी भी ऑब्जेक्टिव टाइप में आ जाए तो आप इसको देख लेना, ठीक है। तो भारत के संविधान में जो संघीय व्यवस्था को अपनाया उसके कारण क्या थे वो चीज समझिए, क्यों हमने एकात्मक व्यवस्था को नहीं अपनाया। आप कह सकते हो ना यार इतना बड़ा एक देश था, हमने क्यों अलग अलग राज्य बनाए, एकात्मक ही बना सकते थे। तो उस समय के कुछ रीजन थे संघीय व्यवस्था को अपनाने के। सबसे पहला कि भाई देश का आकार बहुत बड़ा था, और दूसरा सामाजिक सांस्कृतिक विविधता, डाइवर्सिटी। तो अब इतना बड़ा आकार का देश मेरे दोस्त, इतने बड़े आकार के देश में आप एक सरकार से कैसे शासन कर सकते हो, सभी को कैसे सुविधाएं प्रदान कर सकते हो, सभी की समस्याओं का समाधान कैसे कर सकते हो, सभी को भागीदारी कैसे दे सकोगे? ये एक बहुत बड़ी समस्या जो है वो वहां पर उत्पन्न होती। तो हमारे संविधान निर्माताओं को ये समझ थी कि यार देश है तो देश में तो सबके लिए डेवलपमेंट के लिए, विकास के लिए जरूरी होगा कि हमें उन सब तक प्रशासन जो है पहुंचे, विकास पहुंचे, तो इसके लिए एक संघीय ढांचा बनाना पड़ेगा। और दूसरी चीज ये थी कि भारत के अंदर इतनी ज्यादा सामाजिक सांस्कृतिक विविधता थी कि उन सबको अपनी अलग-अलग पहचान दिया जाना जरूरी था। अगर उनको उनकी पहचान को मान्यता नहीं देते तो भारत टुकड़ों टुकड़ों में विभाजित होने की संभावना रहती, विद्रोह की संभावना रहती। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपको एक बात बताऊं तो भाषा को ले लीजिए, ठीक है, हम भाषा को ले लेते हैं केवल भाषा के आधार पर। आप देखना जब हम आजाद हुए 1947 में, तो 1947 के बाद ही भाषा के आधार पर राज्यों के पुनर्गठन की बात की गई, है ना। बहुत सारे राज्य डिमांड करने लगे यार कि हमारे राज्य में जो भाषा है उसके आधार पर राज्य बनाए जाने चाहिए। तो इसके लिए कई सारे आयोग भी बनाए गए, जैसे कि धर आयोग बनाया गया, उसने इसको मना कर दिया। फिर जेवीपी आयोग बनाया गया, इसने मना कर दिया कि भाषा के आधार पर नहीं बनेगा। अब ऐसे में उन्नीस सौ तिरपन में आंध्र प्रदेश, आंध्र राज्य बनता है भाषा के आधार पर, पहला भारत का भाषाई राज्य आंध्र राज्य। तो जैसे वो बनता है पूरे भारत में डिमांड उठने लगती कि अलग-अलग भाषाएं थी, ठीक है, बहुत बड़ी-बड़ी संख्या में बोलने वाले समुदाय थे, तो वो भी डिमांड करने लगे। फिर फजल अली आयोग बनाया जाता है, फजल अली आयोग जो है वो बनना बनाया जाता है और उसके आधार पर भारत में राज्यों का पुनर्गठन किया जाता है भाषा के आधार पर, ठीक है। तो मतलब विविधता थी इसीलिए तो हुआ ना। अगर मान लेते एक ही भाषा होती पूरे देश में, या एक ही धर्म होता, एक ही जाति होती, एक ही संस्कृति होती, तो इस तरीके का मुद्दा उठता ही नहीं, इस तरीके की डिमांड, इस तरीके का विद्रोह उठता ही नहीं, क्योंकि किसी को भी एक दूसरे अपनी भाषा के दबने की या उसके कमजोर पड़ जाने की या अपनी भाषा के कारण दूसरों के बहुमत वाली भाषा के कारण अपना दब जाने की उनको डर नहीं रहता। सेम चीज धर्म के मामले में, फिर सेम चीज जाति के मामले में हो जाती। लेकिन जब विविधता है और वो भी बहुत हर मामले में विविधता है, तो ऐसे में सबको भागीदारी देने का एक ही उपाय था कि भारत में संघीय व्यवस्था को अपनाया जाए।
संघीय व्यवस्था में जब अलग अलग राज्य बनाए जाएँगे अलग अलग स्टेट बनाए जाएँगे तो वो स्टेट अपने राज्य की जनसंख्या को वहाँ की जो है विशेष परिस्थितियों के अनुसार उनके लिए विशेष तरीके से कार्य कर पाएगा। वहाँ की भौगोलिक परिस्थितियों के अनुसार, वहाँ के धर्म के अनुसार एक्सेट्रा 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 तो इसके लिए ज़रूरी था कि भारत में संघीय व्यवस्था जो है वो बनाई जाए। तो इसलिए ये महसूस किया हमारे संविधान हमारे संविधान निर्माता बड़े ही बेहतरीन, बहुत ही टैलेंटेड, बहुत ही मतलब कहते हैं ना उच्च श्रेणी के ज्ञानी व्यक्ति वो थे। अब उन्होंने क्या महसूस किया कि संघीय व्यवस्था से ना केवल सरकार की शक्ति बढ़ेगी, बल्कि क्षेत्रीय स्वायत्तता एवं राष्ट्रीय एकता में अभिवृद्धि होगी। और ये बिल्कुल सही हुआ, राष्ट्रीय एकता में अभिवृद्धि हुई, ठीक है। आप अगर राज्य का निर्माण नहीं करते, ठीक है, तो हो सकता है कि वो विद्रोह पर उतर जाते, अपनी भाषा को, अपने धर्म को, अपनी क्षेत्रीय विविधता को लेकर के, ठीक है, अपनी पहचान को लेकर के, और वो विद्रोह पर ही उतरे रहते, लड़ाई झगड़ाई करते रहते, डिमांड इस तरीके से हिंसक पहुँच जाती, जो कि भारत में आमतौर पर हिंसक आंदोलन होते रहे हैं, इतिहास गवाह रहा है हिंसक आंदोलनों का, ठीक है। तो एकता के में खतरा पड़ जाता, लेकिन जब आपने सबको उनको इस विविधता को स्थान दिया, ठीक है, उनकी डिमांड्स पूरी की, अब सब एकजुट एकजुट होकर के अपने आप को देश का हिस्सा मानते हुए, अभिन्न अंग मानते हुए फिर काम करते हैं सभी लोग, हम सब लोग, है ना। तो देश की एकता में अभिवृद्धि का एक जो है वो बहुत बड़ा साधन था, इसलिए हमने संघीय व्यवस्था अपनाई। अब संघीय व्यवस्था और एकात्मक व्यवस्था, इनके अंदर कुछ अंतर है, बेसिक से अंतर समझ लीजिए। संघीय व्यवस्था में दोहरी सरकार होती है, राष्ट्रीय स्तर की और क्षेत्रीय स्तर की। भारत एकमात्र ऐसा देश है जहाँ पर तीसरे स्तर की सरकार भी आपको मिल जाएगी, जिसको हम बोलते हैं स्थानीय स्तर, ठीक है। आमतौर पर केवल दो ही स्तर होते हैं सरकारों के, लेकिन भारत एकमात्र ऐसा देश है जहाँ पर स्थानीय स्तर भी मिलेगा। एकात्मक में केवल एकल सरकार ही रहती है, उसके पास चॉइस होती है कि वो क्षेत्रीय सरकार बनाना चाहे तो बना दे, बना भी देगी तो उसको शक्तियाँ नहीं देगी। संघीय संविधान होगा ना फेडरल, तो उसमें लिखित संविधान होगा, लिखना ही पड़ेगा, देना ही पड़ेगा। लिखित क्यों देना पड़ेगा? क्योंकि शक्तियों का विभाजन करना पड़ेगा, बताना पड़ेगा ना कि भाई राज्य के पास क्या शक्ति है, केंद्र के पास क्या शक्ति है। तो लिखित ही होगा, अलिखित नहीं हो सकता। लेकिन एकात्मक में दोनों हो सकते हैं, लिखित भी हो सकता है और अलिखित भी हो सकता है। जैसे फ्रांस में लिखित है, ब्रिटेन में जो है ओरल है, अलिखित है, अनरिटन है, दोनों चीजें हो सकती हैं। क्योंकि सबको पता है वहाँ पर पावर सारी की सारी सेंट्रल गवर्नमेंट के पास है, तो कोई विवाद का, डिस्प्यूट का मुद्दा आएगा नहीं, सब बंटवारे की कोई आती नहीं है, ठीक है। शक्तियों का विभाजन होता है राष्ट्रीय और क्षेत्रीय सरकारों में, एक संघ में, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ संघ, ठीक है, और यहाँ पर मैं लेकर ले तो एकात्मक, एकात्मक, एकात्मक में शक्तियों का कोई विभाजन ही नहीं होता, सारी की सारी शक्तियाँ केवल राष्ट्र सरकार में होती हैं, एक, ठीक है। संविधान की सर्वोच्चता होती है इसमें, संघ में, संविधान से बड़ा कोई नहीं होता है, ठीक। लेकिन अगर हम बात करते हैं एकात्मक में, तो संविधान भी बड़ा हो सकता है और वहाँ की संसद भी बड़ी हो सकती है। जैसे जापान में संविधान सर्वोच्च है, ब्रिटेन में संसद सर्वोच्च है, ठीक है, वहाँ पर पार्लियामेंट सर्वोच्च है, दोनों हो सकते हैं, क्योंकि ऐसा होने से कोई विवाद नहीं होगा, डिस्प्यूट नहीं होगा। लेकिन यहाँ पर संघीय व्यवस्था में तो आपको संविधान को ही सर्वोच्च रखना पड़ेगा। संविधान कठोर रहेगा थोड़ा सा कि उसको चेंज करने में राज्य और केंद्र दोनों की भूमिका रखी जाएगी, ठीक है, दोनों की सहमति से चीजें होंगी क्योंकि दोनों का रोल है। एकात्मक में ऐसा कुछ नहीं है, कठोर भी हो सकता है और चाहो तो लचीला भी हो सकता है, जैसे ब्रिटेन में लचीला है, दोनों चीजें हो सकती हैं, ठीक है। इसमें न्यायपालिका स्वतंत्र रहेगी हमेशा संघीय व्यवस्था में, और एकात्मक में न्यायपालिका स्वतंत्र हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती। यहां पर द्विसदनीय विधायिका देखने को मिलेगी संघीय व्यवस्था में। द्विसदनीय विधायिका का मतलब यह है कि एक तो ऐसा सदन होगा जिसमें लोगों के प्रतिनिधि डायरेक्ट इलेक्ट होकर के आएंगे, और दूसरा सदन होगा वो राज्यों का प्रतिनिधित्व करेगा, जो दूसरी इकाई है, संघ का जो हिस्सा है, है ना, उनका प्रतिनिधित्व करेगा। जैसे भारत में लोकसभा, ओ सॉरी, जैसे भारत में लोकसभा है वो सीधे लोगों की प्रतिनिधित्व करती है, लेकिन जो राज्यसभा है वो राज्यों का प्रतिनिधित्व करती है, स्टेट्स का रिप्रेजेंटेशन करती है। जैसे अमेरिका में सीनेट है, वो वहां के राज्यों का प्रतिनिधित्व करती है। लेकिन यहां पर एकात्मक में दोहरी आप देखो विधायिका बाई कैमरलिज्म हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता। जैसे चीन में एक सदस्य नहीं है, दो सदनीय नहीं है, ठीक है। ब्रिटेन में है द्विसदनीय, लेकिन उसके हाउस ऑफ लॉर्ड का मतलब इतना कुछ बनता नहीं है, ठीक है, वो एकदम अलग तरीके से काम करती है, ठीक। तो ये दोनों अंतर इसमें थे। अब बात कर लेते हैं संघ की बात। तो आपको जानकर के मेरे दोस्त ये आश्चर्य होगा कि भारत के संविधान में संघ वर्ड कहीं पर भी डाला ही नहीं गया मेरे दोस्त, ठीक है। भारत के संविधान में कहीं पर भी संघ शब्द जो है वो डाला ही नहीं गया है, आप देख लीजिएगा, ठीक है। ये एक बहुत इंटरेस्टिंग सी चीज, एक इंटरेस्टिंग सा फैक्ट आपको यहां पर देखने को मिलेगा, ठीक। इसके स्थान पर हमने क्या वर्ड किया गया है उसको समझिए। उसको आर्टिकल एक में हम देखेंगे, हमें बोला गया है कि राज्यों का संघ, ठीक है, राज्यों का संघ इसमें बोला गया है, ठीक। चलिए, राज्यों का संघ मतलब यूनियन, इंग्लिश में बोलते हैं यूनियन, ठीक है। अब जब हम यूनियन की बात कर रहे हैं भारत के अंदर, तो डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने इसकी परिभाषा देते हुए क्लियर किया कि भाई भारत में हमने संघ वर्ड की जगह राज्यों का संघ क्यों यूज किया है, यूनियन वर्ड को हमने क्यों यूज किया है। तो इन्होंने सबसे पहले चीज कही कि भाई हमारा संघ जो है ना वो बाकी जो आम संघ है, आम फेडरल स्ट्रक्चर है, उन जैसा ही नहीं है। हमारे देश में थोड़ा सा अलगाव है। अलगाव क्या है समझिए कि जैसे अमेरिका का संघ है, अमेरिका का संघ के विपरीत भारतीय संघ राज्यों के बीच सहमति का प्रतिफल नहीं है और राज्यों को यह अधिकार नहीं है कि वे स्वयं को संघ से पृथक कर सके, ठीक है। यूनियन है क्योंकि वह अविभाज्य है। तो अमेरिका में जो क्या हुआ था, अमेरिका में क्या था कि कई सारे छोटे छोटे देश थे, इन देशों ने मिलकर के अमेरिका बनाया, यूएसए बनाया। इनके बीच में क्या हुआ, समझौता हुआ, ठीक है। इनके बीच में क्या हुआ, सहमति हुई।
इसलिए वो संघ बना। लेकिन भारत तो एकीकृत एकात्म एक देश था, उसने तो अपनी प्रशासनिक सुविधा, अपने विकास, अपने उसके लिए उसने राज्यों का निर्माण जो है यहाँ पर किया अलग अलग। तो भारत में ऐसा किसी के पास पावर नहीं है, किसी भी राज्य के पास, कि वो भारत से अलग हो जाए। भारत से अलग होकर के किसी का कोई अस्तित्व ही नहीं है, और पहली चीज वो अलग ही नहीं हो सकता, सिंपल सा रूल, ठीक है। पहली चीज ये कही। दूसरी चीज इन्होंने कही कि भाई भारत का जो संविधान है, दो चीजें आपने देख ली उसमें, संघीय व्यवस्था क्यों आई, क्योंकि पहला तो एक तो हमारी व्यवस्था में राज्यों से समझौता नहीं किया गया, बल्कि हमारे देश के विकास के लिए, प्रशासनिक सुविधा के लिए हमने राज्य बनाए। दूसरी चीज, किसी भी राज्य को भारत से अलग होने की छूट या परमिशन नहीं है, वो अलग हो ही नहीं सकते। तो सेम इसी तरीके से कनाडा का भी मॉडल है। तो भारत की जो संघीय व्यवस्था है वो कनाडा के मॉडल पर आधारित रही है, ठीक है। और कुछ चीजों में समानता है कनाडा की व्यवस्था में, जैसे कि इसका विखंडित होने की तरीका हो, है ना, और संघ शब्द का प्रयोग जो है, अगर हम बात करते हैं उसका यूनियन वर्ड का यूज करना, ठीक है, केंद्रीकरण की प्रकृति यानी कि राज्यों के पास शक्तियां कम, राज्य केंद्र के पास शक्तियां अधिक, ये इनके बीच में समानता थी। कुछ विशेषताएं हैं, मेजर मेजर विशेषताएं संघीय व्यवस्था की, उनको हम देख लेते हैं। अभी भारत में आपको दोनों तरीके की विशेषताएं देखने को मिलेगी। भारत एक विचित्र प्रकार का संघ है जहां पर आपको फेडरल विशेषताएं, संघीय विशेषताएं तो मिलेंगी ही मिलेंगी, उसके साथ साथ आपको एकात्मक विशेषताएं भी देखने को मिलती हैं। यूनिटरी की भी आपको कुछ फीचर्स देखने को मिलेंगे। तो पहले हम भारत के संविधान की जो संघीय विशेषताएं हैं उनको देख लेते हैं एक एक करके, फिर हम यूनिटरी वाले पर चल देंगे, ठीक है। तो सबसे पहले तो है द्वैध राज्य पद्धति, जिसको हम बोलते हैं ड्यूल पॉलिटी। ड्यूल पॉलिटी का मतलब अगर हम बात करते हैं, संघ स्तर पर केंद्र की सरकार और राज्य के स्तर पर राज्य सरकार, ठीक है, ये व्यवस्था अपनाई गई है। अपने अपने क्षेत्रों में संप्रभु शक्तियां केंद्र प्रदान की है। केंद्र सरकार राष्ट्रीय महत्व के मामले जैसे रक्षा, विदेश, मुद्रा, संचार आदि को देखती है, जबकि दूसरी तरफ राज्य सरकारें क्षेत्रीय एवं स्थानीय महत्व के मुद्दों को देखती है, जैसे सार्वजनिक व्यवस्था, कृषि, स्वास्थ्य, स्थानीय प्रशासन एक्सेट्रा। तो भारत में सरकार का दो तरीके का दो प्रकार देखने को मिलेंगे, एक संघ सरकार और एक राज्य सरकार। 28 राज्य, हर राज्य की एक अपनी सरकार होती है। लेकिन ये ड्यूल पॉलिटी के साथ साथ भारत के अंदर एक और बड़ा बदलाव है संघीय व्यवस्था को अगर हम देखें तो एक नया बदलाव जो आपको देखने को मिलेगा वो सेवेंटी थर्ड, तिहत्तरवें और चौहत्तरवें संविधान संशोधन के बाद, ठीक है, इनके बाद आपको देखने को मिलता है। और वो क्या देखने को मिलता है कि भारत में पंचायतें, ठीक है, स्थानीय स्वशासन, पंचायत और नगर पालिका, ठीक है, ये आपको देखने को मिलती है। ये एक बहुत बड़ा बदलाव देखने को मिलता है। तो अब भारत की संघीय व्यवस्था को अगर आप देखोगे ना तो आपको तीन स्तर एक तरीके से आप मान सकते हैं, देख सकते हैं इस तरीके से। जहाँ पर सेंटर में आप देखोगे केंद्र की सरकार हो जाएगी, ठीक है, मध्यवर्ती स्तर पर देखोगे तो राज्य की जो सरकार है वो हो जाएँगी, और निचले स्तर पर देखोगे तो स्थानीय सरकारें जो हैं वो हो जाएँगी। यहाँ पर स्थानीय सरकार, स्थानीय सरकार में ग्राम पंचायत और सॉरी पंचायती राज व्यवस्था और नगर पालिका, शहरी और ग्रामीण, ये दोनों इसके अंतर्गत आ जाती हैं, ठीक है। इसके अंदर ग्रामीण और शहरी ये दोनों ही आपको देखने को मिल जाएँगे। तो इस तरीके का स्ट्रक्चर बन गया। विश्व में एकमात्र ऐसा देश है जिसमें इस तरीके की व्यवस्था है। पूरे देश विश्व में इस तरीके की तीन हिस्सों में बंटवारा कहीं पर भी नहीं है। अब दूसरी चीज जो है संघीय व्यवस्था की, वो है लिखित संविधान। अब भारत का संविधान को अगर आप देखोगे तो दुनिया का सबसे ज्यादा लंबा लिखित संविधान, बड़ा लिखित संविधान जो है वो भारत का ही है। दुनिया भर के अनुच्छेद, दुनिया भर की अनुसूचियाँ, दुनिया भर के आपको संशोधन इसमें देखने को मिलते हैं। 2019 तक की अगर आप बात देख, देख करोगे तो 2019 तक इसमें जाकर के साढ़े चार सौ से ज्यादा अनुच्छेद, ठीक है, आपको इसमें अनुच्छेद देखने को मिल जाएँगे। 25 भाग 12 अनुसूचियाँ आपको देखने को मिल जाती हैं। 104 संविधान संशोधन वर्तमान तक इसमें आपको देखने को मिल जाते हैं जो हो चुके हैं, ठीक है। तो इन सब का रीजन क्या है? इन सब का रीजन ये है कि इसमें क्लियरली लिखा हुआ है, हर चीज का लिखा हुआ है। क्या लिखा हुआ है कि केंद्रीय एवं राज्य सरकारों की शक्तियों एवं उनके प्रयोग का विस्तृत विवेचन है, दोनों के मध्य गलतफहमी और असहमति को उत्पन्न ये नहीं होने देता है। और ये जरूरी था क्योंकि अगर दो तरीके की सरकारें हैं तो अगर आप लिखित संविधान नहीं दोगे ना तो भाई इसमें विवाद बड़ा हो सकता है, डिस्प्यूट होने की संभावना जो बहुत ज्यादा हो सकती है। और भारत में तो हर चीज के लिए लिखित में ही चीजें मांगी जाती हैं, रिटर्न में चीजों को ज्यादा प्रायोरिटी दी जाती है कि भाई लिख, कहाँ लिखा है बताओ। आप देखते हैं ना हर चीज के लिए, जैसे मान लेते हैं आप रास्ते में जा रहे हैं, कहीं पर कोई व्यक्ति है वहाँ पर दीवार के ऊपर सुसु करने में लगा हुआ है, धार मारने में लगा हुआ है। अब ऐसे में आप उसको टोक करके बोल दो कि अरे भाई ये तो स्कूल की दीवार है, आप यहाँ पर क्यों लिख क्यों कर रहे हो, तो वो एक तो आपको मना करने की बजाय, अपनी गलती मानने की बजाय उल्टा लड़ने लग जाएगा। बोले कहाँ लिखा है बता, कौन सी दीवार पे लिखा, किधर लिखा है कि सुसु करना मना है। अब लिख <laughs> तो वो उस चीज के ऊपर आते हैं। अब वो भी अलग बात है कि साधारण तौर से लिख देने से भी नहीं मानते, कई जगह पर साधारण तौर पर भी लिखा रखा है कि भाई यहाँ पर सुसु करना मना है, है ना, वगैरह वगैरह, या यहाँ पर थूकना मना है कई जगह पर। तो कई बार तो मैंने ऐसा देखा है कि हम लोगों को, बहुत सारे लोगों को तो ये ये चीज़ याद आती है जब दीवार पर या कहीं पर लिखा रखते हैं ना कि यहाँ पर थूकना मना है, तो ऐसे में याद आता कोई व्यक्ति, कोई भाई साहब जो आज कल तो खैनी पान मसाले का बड़ा एडवर्टाइजमेंट भी बहुत हो रहा है, बड़े बड़े एक्टर आकर के एक्ट कर रहे हैं, बोलो जुबा केसरी है, <laughs> विमल, पता नहीं कौन कौन से, दिलबाग, ये ये इतना बड़े बड़े लोग आकर के उसका एक्ट कर रहे हैं। तो भारत में बहुत सारी बड़ी संख्या में लोग गुटखा खा, तंबाकू खाते रहते हैं।
तो जो वो दीवार पर दिखते हैं ना, उनमें से कई लोगों को दीवार पर दिखते हैं कि यहाँ पर थूकना मना है, तो उनका आता था ओ मुंह थूक जमा हो गया, थूकना भी है, है? दीवार पर देखेंगे ऐसा हाथ लगाएंगे, ऐसा पिचकारी छोड़ेंगे सीधा निशाना। भाई हमारे अगर तीरंदाजी, अगर निशाना अगर बाज, अगर आपको असली निशानेबाज देखने हैं ना, तो इनको देखना कभी, जो ये खैनी वैनी खाने वाले लोग होते हैं, इन सब का निशाना देखोगे तब आपको पता भाई ऐसा सटीक निशाना मारेंगे हर जगह पर, है। इनको ले <laughs> ओलंपिक में थूकबाजों का निशानेबाजों में अगर कोई आएगा तो वो यहाँ के ये जो गुटखा खैनी खाने वाले कुछ जो पर्सन हैं वो हो सकते हैं। तो बेसिकली, लेकिन जो कोई चीज है उसको कानून में लिख देते हो, कानूनी रूप से लिख देते हो, तब उसका फाल पालन होने लग जाता है। जैसे ट्रैफिक रूल्स, उसमें कानून में लिख दिया कि हेलमेट नहीं पहन करके जाओगे तो मोटा चालान होगा, तो सब लोग मानते हैं, मानना स्टार्ट कर दिया लोगों ने, ठीक है। पहले नहीं मानते थे, अब मानने स्टार्ट कर दिया। तो सेम यही चीज थी, लिख देने से क्या होता है ना, चीजें क्लियर हो जाती है, स्पष्ट हो जाती है कि भाई देखो ये ये चीज है, ये तुम्हारा, ये उसका, ये इसका, तो आपस में पंगा होने का, झगड़ा होने का खतरा जो है वो समाप्त हो जाता है। तो संघ सरकार, राज्य सरकार, इन दोनों के बीच में इस तरीके का कोई विवाद ना हो तो इसका केवल यही उपाय था कि लिखित रूप से कर दो सारी चीजें, बता दो कि भाई संघ के पास कितनी शक्ति है, राज्य के पास कितनी शक्ति है, संघ क्या कर सकता है, राज्य क्या कर सकता है, दोनों अपना अपना काम करो, मस्त, कोई बात ही नहीं। कोई टकराव, कोई परेशानी आए तो संविधान खोल करके देख लो कि किस किस को क्या अधिकार है, कौन करेगा, ठीक है। तो गलत फहमती, फहमी और असहमति को होने से रोकने के लिए लिखित संविधान जो बहुत भूमिका निभाता है। अब डिवीजन ऑफ पावर, संविधान के अंदर अगर हम बात करते हैं शक्तियों के विभाजन में, तो तीन अनुसूचियां आपको देखने को मिलती है। सबसे पहले भारत की सातवीं अनुसूची जो है, सेवंथ शेड्यूल जो है, इस सातवीं अनुसूची के अंदर तीन सूचियां होती हैं। पहली जिसको आप बोलते हैं संघ सूची, ठीक है, दूसरी जिसको आप बोलते हो राज्य सूची, तीसरी आप जिसको बोलते हैं समवर्ती सूची। समवर्ती सूची, ये तीन सूचियां आपको देखने को मिलती हैं। अब संघ सूची पर संघ कानून बना सकता है, राज्य सूची पर राज्य कानून बना सकता है, ठीक है। यहां पर केंद्र का मतलब संसद, राज्य का मतलब यहां पर राज्य, ठीक है। लेकिन कुछ अपवादजनक परिस्थितियां हैं, कुछ अपवाद ऐसे हैं जिसमें केंद्र भी कानून बना सकता है। पांच अपवादजनक परिस्थितियां हैं, ठीक, उनको हम केंद्र राज्य संबंधों में डिस्कस करेंगे, अभी वहां की जरूरत नहीं है, उसको वहां पर ही डिस्कस करेंगे बहुत डिटेल से, ठीक है। अभी बस इतना ही समझ लीजिए। और समवर्ती सूची के ऊपर केंद्र और राज्य दोनों कानून बना सकते हैं, केंद्र प्लस राज्य दोनों ही कानून बना सकते हैं। तो शक्तियों का विभाजन कर दिया, क्लियर बता रखा है कि भैया तुम किस पे कानून बनाओगे, तुम किस पे बनाओगे, कौन क्या नहीं बना सकता, तो मामला ही खत्म, झगड़ा ही नहीं। जैसे केंद्र सूची, ठीक है, समवर्ती सूची और राज्य सूची। अब समवर्ती सूची के मामले में यह रख दिया कि यार चलो केंद्र सूची और राज्य सूची का तो क्लियर हो गया कि संघ सूची पर तो संसद बनाएगा, राज्य सूची पर राज्य बना लेंगे, कोई समस्या नहीं है। लेकिन समवर्ती सूची उस पर तो केंद्र राज्य दोनों को बनाने की पावर दे दी गई, दोनों बना सकते हैं।
अब उसमें क्या होगा, तो उसमें भी क्लियरली मेंशन कर दिया कि अगर कोई विषय उस पर संघ ने भी कानून बना दिया, राज्य ने भी कानून बना दिया, समवर्ती सूची के विषय की बात कर रहे हैं, तो उसमें केंद्र को जो है प्रायोरिटी दी जाएगी, केंद्र का कानून माना जाएगा टकराव की स्थिति में। अगर एक जैसे कानून है तो समस्या ही नहीं, फिर तो केंद्र वही बात होगी, लेकिन अगर टकराव हुआ तो केंद्र का कानून माना जाएगा। अब इसके साथ मुद्दा ये आ गया, ये बोला गया कि यार अवशिष्ट शक्तियों का क्या होगा। मान लेते हैं कि आपने कुछ चीजें इन तीनों सूचियों में लिख रखी हैं, सातवीं अनुसूची में, लेकिन समय के अनुसार, परिस्थितियों के अनुसार नए नए विषय, नई नई चीजें आती रहती हैं। तो जब नई चीजें, नए विषय आएंगे तो नई चीजों और नए विषय के को के ऊपर कानून कौन बनाएगा? तो उसके लिए भी क्लियरली मेंशन कर दिया गया कि ये संसद बनाएगी, केंद्र के पास रहेंगी अवशिष्ट शक्तियां। कोई नया विषय आएगा तो वो केंद्र के पास रहेगा। संविधान की सर्वोच्चता है भारत के अंदर, ठीक है, यानी कि कहने का मतलब भारत में कोई भी कानून बनाए केंद्र सरकार, राज्य सरकार, संविधान से हट करके कार्य नहीं कर सकते। संविधान में जो है उन्हीं प्रावधानों के अनुसार जा करके काम करना पड़ेगा। अगर कोई भी काम ऐसा होगा जो संविधान के मूल ढांचे का उल्लंघन करता है तो न्यायपालिका है हमारे पास जो उन कानूनों को अवैध घोषित कर देगी और वो कानून इनवैलिड हो जाएंगे। तो संविधान की सर्वोच्चता है, सुप्रीमेसी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है, जो चीज संविधान ने कही वही चीज होगी, आप उसके बाहर जाकर के नहीं कर सकते। लेकिन ब्रिटेन में देखोगे तो ब्रिटेन के अंदर संसद की सुप्रीमेसी, संसद की सर्वोच्चता है, वहां पर संसद जो बाहुबली है। एक बार संसद ने कोई कानून बना दिया तो दुनिया की कोई ताकत ब्रिटेन के उस कानून को नहीं रोक सकती है, ठीक है। न्यायपालिका का पास उतनी शक्ति नहीं है, लेकिन भारत में न्यायपालिका के पास ये अधिकार है कि वो न्यायिक समीक्षा कर सकते हैं। तो संविधान की सर्वोच्चता है हमारे पास। अब एक है कठोर संविधान। कठोर संविधान का मतलब समझिए कि भारत के अंदर जो संविधान है वो दो हिस्सों में, दो तरीके से देखने को मिलता है आपको, कठोर एवं लचीले का मिश्रण। तो यहां पर हम कठोर की बात करेंगे, लचीले को बाद में देखेंगे, है ना। लचीला लचीला सब नट याद आता है, नट लोग जो होते हैं ना, आप देखना बड़े ही मजेदार तरीके से आप देखोगे, आपको करतब दिखाएंगे, या जिम्नास्टिक आप देखोगे बड़े ही आ, मजेदार तरीके से आप देखना, उनके शरीर की लचक देखना, मतलब इतने तरीके से इतने फ्लेक्सिबल होते हैं वो कि कोई भी कहीं से भी निकल सकते हैं, कहीं पर भी जंप कर सकते हैं। तो भारत का जो संविधान है ना, उसमें दोनों चीजें देखने को मिलती हैं, एक कठोरपन और लचीलापन। तो हम अभी यहां पर कठोरता की बात करेंगे, लचीले की जब एक एकात्मक विशेषता देखेंगे उसमें जाएंगे, पांच मिनट के बाद वो भी आ जाएगा। अब भारत के अंदर केंद्र और राज्य के संबंध हैं, संघीय व्यवस्था है, तो संघीय व्यवस्था से संबंधित कोई भी प्रावधान होगा तो उसमें अगर कोई बदलाव करना है तो उस बदलाव के लिए आपको संविधान का संशोधन करना पड़ेगा। सबसे पहले तो आर्टिकल 368 का यूज करना पड़ेगा। अब इस आर्टिकल 368 में क्या प्रावधान है कि भाई आपको लोकसभा लगेगी, ठीक है, आपको लोकसभा जो है वो लगेगी, इसके साथ साथ आपको राज्यसभा लगेगी, ठीक है, लोकसभा और राज्यसभा का दो तिहाई बहुमत आपको लगेगा, टू थर्ड मेजोरिटी होनी ही होनी चाहिए संघीय व्यवस्था के प्रावधानों को बदलने के लिए। इनके साथ साथ मेरे दोस्त 50% राज्य विधानमंडल, इनकी सहमति भी चाहिए आपको, ठीक है, राज्य विधानमंडल इनकी सहमति चाहिए आपको, यानी कि रेटिफिकेशन, यानी कि साधारण बहुमत से, साधारण बहुमत से आपको इनकी भी परमिशन चाहिए। तो किसी मामले पर मेरे दोस्त लोकसभा में दो तिहाई बहुमत मान लेते ले भी आए, राज्यसभा में दो तिहाई बहुमत लाना एक अपने आप में एक बड़ी बात हो जाती है। हम मान लेते हैं लोकसभा राज्यसभा दोनों में ले आए, तो भाई 50% राज्यों की सहमति लेना भी बहुत बड़ी बात हो जाती है। तो संघीय व्यवस्था से संबंधित जितने भी प्रावधान है उनमें बदलाव करना है तो ये चलेगा, तो थोड़ा कठोर हो जाता है इस मामले में, रिजिड हो जाता है। अब अगली जो संघीय व्यवस्था की भूमिका है, खूबी है, उसको हम बोलते हैं स्वतंत्र न्यायपालिका, इंडिपेंडेंट जुडिशरी। तो भारत की अगर हम बात करते हैं तो क्या-क्या कारण रहे कि हमने न्यायपालिका को स्वतंत्र बनाया, तो सबसे पहला कि अपनी न्यायिक समीक्षा के अधिकार का प्रयोग कर संविधान की सर्वोच्चता को स्थापित करना, ठीक है। अब ये चीज समझना, अगर केवल केंद्र सरकार होती तो हो सकता है कि न्यायपालिका इतनी स्वतंत्र ना बनाई जाती, उसके अधीन होती, लेकिन भारत में क्योंकि संघीय व्यवस्था है तो मान लेते हैं विवाद अगर हो रहा है केंद्र और राज्य में, और ऐसे में आपने न्यायपालिका को स्वतंत्र नहीं बनाया और न्यायपालिका को अधीन कर दिया केंद्र के, तो न्यायपालिका तो केंद्र का ही कहना मानेगी, फिर जैसे केंद्र कहेगा वैसे करेगी, ठीक है। तो राज्यों के अधिकारों का तो हनन हो जाएगा, राज्यों की पावर तो कम होती चली जाएगी, उनको कुछ भी नहीं मिलेगा, ठीक। तो इसलिए कि भारत में अगर राज्यों के बीच में आपस में विवाद होता हो या केंद्र के साथ राज्यों का विवाद होता हो, तो निष्पक्ष फैसला आए, उस निष्पक्ष फैसले को, उस विवाद को निपटाने के लिए स्वतंत्र न्यायपालिका की आवश्यकता है, जो किसी के दबाव में काम नहीं करे, वो सही और गलत का फैसला उनकी परिस्थितियों के अनुसार गुण और दोष के आधार पर करे कि भैया क्या सही है और क्या गलत है, वास्तविकता के आधार पर, सबूतों के आधार पर, ठीक है, किसी के दबाव में आकर के ना करे। और दूसरा, हमारे देश के अंदर सरकार जो है वो तानाशाह ना बन जाए, अपने आप को शहंशाह बन करके थानोस टाइप का ना समझने लग जाए, बाहुबली है, तो उनको अपनी लिमिटेशंस में, उनके दायरे में रखने के लिए ये जरूरी है कि संविधान को प्रमुखता दी जाए। अब संविधान को प्रमुखता देने के लिए जरूरी है कि न्यायपालिका को स्वतंत्रता दी जाए, ताकि न्यायपालिका जिसको अधिकार दिया है संविधान की व्याख्या करने का सुप्रीम कोर्ट को, तो वो ये डिसाइड कर सके कि कोई भी चीज ऐसी ना हो जो संविधान के खिलाफ जारी हो, बेसिकली संविधान के मूल ढांचे का उल्लंघन ना कर रही हो। तो स्वतंत्र न्यायपालिका भारत में बनाई गई, ठीक है। और उसके न्यायपालिका को स्वतंत्र बनाने के लिए क्या-क्या किया गया, जैसे कि न्यायाधीशों के कार्यकाल की सुरक्षा, निश्चित सेवा की शर्तें आदि। इसको समझिए। आप किसी के दबाव में, प्रेशर में कोई, आप मान लीजिए आप एक नौकरी करते हैं, आप किसी के प्रेशर में क्यों काम करोगे, आप किसी की बात गलत अनैतिक बात क्यों मानोगे?
जब आपको या तो लालच दिखाया जाए या डर दिखाया जाए। डर ये दिखाया जाए कि भाई हम तुम्हें जब मर्जी तुम्हें अपनी नौकरी से हटा देंगे, अगर मेरी बात नहीं मानी, मेरी बात मान ले नहीं तो नौकरी से हटा देंगे, मेरी बात मान ले ठाकुर हैं, बाबा मामा ठाकुर, मामा ठाकुर, तो वो अगर फिर उसको डर लगेगा कि यार मैं इसकी बात नहीं मानूँगा, नौकरी से निकाल दी जाएँगे, तो कोर्ट के लिए खत्म ही कर दिया कि भाई उनको कार्यकाल फिक्स कर दिया, भाई सुप्रीम कोर्ट के लिए हम बात कर लेते हैं कि सुप्रीम कोर्ट के लिए बोल दिया कि भाई पैंसठ साल की उम्र तक आप काम करोगे। बहुत अगर हटाना भी है तो जाँच प्रक्रिया और एक इतनी कठोर प्रक्रिया कि हटाने में पसीने छूट जाएँगे सरकारों के, हटा नहीं पाएँगे। लेकिन कोई बहुत गलत काम करोगे तभी ये प्रोसीजर हो पाएगा, नहीं तो नहीं होगा। तो कार्यकाल फिक्स होगा, उनको डर ही नहीं, जाओ कर लो, क्या करोगे, हटाओ, नहीं मानते भाई तुम्हारी गलत बात, ठीक है। अब दूसरा डर कब लगेगा, जब आपको ये लगेगा यार कि हमारा वेतन भत्ते ना काट लें, हमारी सैलरी कम ना कर दे। प्राइवेट सेक्टर में ये बहुत होता है, सबको डर लगता है यार पैसे ना कम कर दे, बॉस की बात माननी पड़ेगी, बॉस की चमचागिरी करनी पड़ेगी। लेकिन यहाँ पर तो भारत की संचित निधि पर भारित व्यय है सुप्रीम कोर्ट के जजेस का, ठीक है, और राज्य तो अगर और राज्य के जो न्यायाधीश है उनका राज्य की संचित निधि पर भारित व्यय है, तो उनका पैसा तो आता रहेगा, दुनिया इधर की उधर हो जाए नहीं रुकेगा। आपा वित्तीय आपातकाल के एक अपवाद को छोड़ करके, जो कि भारत में आज तक हुआ नहीं है, तो उनको डर ही नहीं है, है ना, वो कहना नहीं मानेंगे, गलत बात नहीं मानेंगे तो ये पैसा भी नहीं काट सकते, रोक ही नहीं सकते पैसा, ठीक। मतलब कहने का मतलब ऐसी चीजें इसमें कंप्लीट कर दी कि ना तो ये लालच दे सकते ना ही इनको डरा धमका सकते हैं। तो न्यायपालिका स्वतंत्र होकर के कार्य करती है, इसीलिए देखना कि लोगों का भरोसा न्यायपालिका के ऊपर सबसे ज्यादा देखने को मिलेगा। एक सर्वे हुआ, एक रिसर्च हुआ, उसमें पूछा गया कि आप निम्न में से आपको किस पर ज्यादा भरोसा है, और उसमें आपको ऑप्शंस दिए गए, और उसमें आपको दिया गया सरकार, केंद्र सरकार, दूसरा लिखा गया आपके राज्य की सरकार, तीसरा उसमें लिखा गया प्रशासन जो एडमिनिस्ट्रेशन चलता है वो, और चौथा विकल्प जो है वो आपको वहाँ पर उसमें दिया गया न्यायपालिका। तो मैक्सिमम लोगों ने न्यायपालिका के ऊपर टिक लगाया, उनको जुडिशरी पर आज भी भरोसा है। उसका रीजन ये है कि वो स्वतंत्र होकर के निष्पक्ष फैसले करती है, और वो इसीलिए वो संघीय ढांचे की विशेषता है। बाई कैमरलिज्म देखने को मिलेगा, द्विसदनीय विधायिका। तो भारत ने स, भारत का जो संविधान है उसने संसद के लिए द्विसदनीय व्यवस्था स्थापित की है, और राज्यों को भी ये प्रावधान कर दिया गया है कि राज्यों में भी बनाए, अगर चाहे तो वहाँ पर द्विसदन बनाए जा सकते, दो सदन बनाए जा सकते हैं, ठीक है। अब भारत में दो सदन कौन कौन से हैं? एक तो उच्च सदन जिसको राज्यसभा बोलते हैं और निम्न सदन जिसको लोकसभा बोलते हैं, ठीक है। राज्यसभा राज्यों का प्रतिनिधित्व करती है, लोकसभा लोगों का प्रतिनिधित्व करती है संपूर्ण रूप से, ठीक। अब ये चीज ध्यान रखना कि ये दो सदन होने का फायदा क्या है। इसका फायदा ये है संघीय व्यवस्था में कि अगर मान लेते हैं कि लोकसभा में किसी के पास फुल मेजोरिटी है, तो वो ऐसे में हो सकता है कि अपनी मर्जी से कोई भी बदलाव करने में सक्षम हो जाए। लेकिन जब राज्यसभा, क्योंकि वहाँ पर राज्यों का प्रतिनिधित्व है, हर राज्य से वहाँ के जो निर्वाचित एमएलए हैं वो अपने राज्यसभा के सांसदों को चुन करके भेजते हैं, तो वहाँ के लोग अपनी राज्य को रिप्रेजेंट करते हैं। तो ऐसे में कोई भी चीज जो राज्य के खिलाफ, राज्य के हितों के खिलाफ जारी होगी, राज्यसभा उसको परमिशन नहीं देगी। केंद्र के अनावश्यक हस्तक्षेप को, राज्यों के बीच में केंद्र के अनावश्यक हस्तक्षेप को रोक देगी। तो द्विसदनीय विधायिका भारत की संघीय व्यवस्था की एक विशेषता है। ठीक है, चलिए अगले पर चलते हैं। अब एकात्मक विशेषताएँ देख लेते हैं। एकात्मक विशेषताओं में क्या है? सशक्त केंद्र। भाई भारत के अंदर हमने बोल देखा कि शक्तियों का बंटवारा है केंद्र और राज्य के मध्य, लेकिन मेरे दोस्त केंद्र राज्यों के मध्य बंटवारे को अगर आप देखोगे ना तो आपको यह पता चलेगा कि केंद्र को बना दिया गया है डॉन, बाहुबली। कैसे? कि सबसे पहले तो जो सातवीं अनुसूची है उसमें केंद्रीय सूची के विषय है वो सबसे ज्यादा, बहुत ज्यादा है, है ना, सबसे ज्यादा विषय केंद्र की सूची में, सारे महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण विषय उसमें डाले हुए हैं। जितने भी महत्वपूर्ण विषय, ज्यादा से महत्वपूर्ण विषय वो सब केंद्र सूची में है, संघ सूची में। राज्यों के पास इतने महत्वपूर्ण विषय नहीं है। तीसरी चीज कि भाई बंटवारा भी तो कैसे किया गया, उसमें हर जगह केंद्र दिखेगा। अगर हम सेवंथ शेड्यूल की बात करते हैं, सातवीं अनुसूची की बात करते हैं, तो यहाँ पर आप जब संघ सूची देखोगे मेरे दोस्त, संघ सूची, तो संघ सूची में तो संसद कानून बना सकती है, संघ कानून बना सकता है, राज्य का कोई लेना देना ही नहीं है। राज्य सूची की अगर आप बात करोगे तो राज्य सूची में राज्य तो कानून बना ही सकता है, लेकिन संघ भी कानून बना सकता है। पाँच अपवाद हैं, ठीक है, पाँच अपवाद हैं इसके। कौन कौन से अपवाद हैं? जैसे कि अगर दो या दो से अधिक राज्य पर रिक्वेस्ट करें, राष्ट्रीय हित में राज्यसभा अधिग्रहित कर, अधिकृत करें, ठीक है। अगर हम बात करें राष्ट्रीय आपातकाल लागू हो, ठीक है। अगर हम बात करते हैं राष्ट्रपति शासन लागू हो, ठीक है। अगर हम बात करते हैं कोई अंतरराष्ट्रीय समझौता या संधि उसको लागू करना हो, तो ये सारे की सारी ऐसी चीजें हैं जिनके आधार पर राज्य सूची पर संघ भी कानून बना सकती है। तीसरा मामला समवर्ती सूची पर, समवर्ती सूची में राज्य और संघ दोनों बना सकते हैं, संघ प्लस राज्य। लेकिन अगर टकराव हुआ तो टकराव में संघ का कानून प्रमुखता रहेगा, राज्य के कुछ नहीं। और अवशिष्ट विषय वो सारे के सारे किसके पास हैं? वो संघ के पास है। अवशिष्ट शक्तियाँ जो है वो भी संघ के पास। तो इसका मतलब पावरफुल कौन हो गया? पावरफुल हो गया संघ, ठीक है। सेंटर पावरफुल हो गया, राज्यों के पास नहीं हुई। तो ये एकात्मक विशेषता को दिखाते हैं कि भाई दिखा दिया कि भाई हमारे पास संघ केंद्र राज्य बना तो दिए गए, लेकिन राज्यों के साथ इक्वल स्टेटस नहीं है, बराबर शक्तियाँ उनमें नहीं दी गई। सारी शक्तियाँ, प्रमुख शक्तियाँ जो हैं वो यहाँ पर दी गई है आ, केंद्र को। जबकि अमेरिका में देखोगे तो अवशिष्ट शक्तियाँ जो है वो राज्यों को दी गई है, भारत में नहीं है। अब राज्य अनस्वर नहीं है, इसका मतलब समझिए, जैसे अमेरिका के अंदर आप देखोगे तो वहाँ के किसी भी राज्य का नाम बदलना है, सीमा में बदलाव करना, तो उस राज्य की सहमति बहुत जरूरी है, उसकी मर्जी के बिना कुछ भी नहीं कर सकते। लेकिन अगर हम भारत की बात देखोगे करोगे तो भारत में संसद में एक सिंपल कार्रवाई, एक सामान्य बहुमत से पास किए गए किसी भी काम तरीके से उनका नाम बदल सकते हो, राज्य का सीमा का नाम, सीमा बदल सकते हो, राज्यों का पुनर्गठन कर सकते हो, राज्यों को जोड़ सकते हो, यूनियन टेरिटरी बना सकते, कुछ भी कर सकते हो भाई, कुछ भी, ठीक है। उसके लिए राज्य से पूछना नहीं पड़ेगा कि मान लेते हैं उत्तर प्रदेश को आपको दो हिस्सों में बांटना है, ठीक है, तो आप उस उत्तर प्रदेश से जाकर के उसकी सरकार से पूछोगे नहीं कि बताओ भाई तुम्हें बांटे, तुम चाहते हो कि नहीं। संसद ने अगर ठान लिया तो कर लेगा, तो संसद के पास पावर है सारी की सारी, तो राज्य के पास कोई शक्ति नहीं है, तो संघीय व्यवस्था कैसे होगी, ठीक है। ये एकात्मक विशेषता आ गई। साधारण बहुमत से कर सकते हैं ये काम भी, विशेष बहुमत नहीं, साधारण बहुमत। जम्मू कश्मीर का पुनर्गठन हुआ तो आप देखना साधारण बहुमत की चीजें चाहिए थी। तो भारत को बोलते हैं नस्वर राज्यों का अनस्वर संघ, यानी कि राज्यों का नाम, सीमा वगैरह मिटाई जा सकती है, लेकिन संघ को नहीं मिटाया जा सकता। अमेरिका में बिल्कुल उल्टा है, अमेरिका में मंजूरी लेनी पड़ती है राज्यों से। एकल संविधान, ठीक है, सिंगल कॉन्स्टिट्यूशन, संघीय व्यवस्था वाले जो राज्य होते हैं उनमें आप देखना दोहरा संविधान मिलता है, राज्यों का अलग और केंद्र का अलग। अमेरिका में आप देखोगे तो जितने भी राज्य हैं उनका अपना संविधान है और संघ का एक अपना संविधान है। और भारत के अंदर केवल और केवल एकमात्र संविधान है जो केंद्र और राज्य दोनों पर लागू होता है। किसी भी राज्य के पास ऐसी शक्ति नहीं है कि वो अपना अलग संविधान बना सके, उसी संविधान को केंद्र को भी मानना है और राज्यों को भी मानना है, ठीक है। तो संविधान जो है केंद्र और राज्य दोनों के लिए एक ही है, अलग अलग नहीं है। हाँ, पहले एक अपवाद था, किस तरीके का अपवाद, जम्मू कश्मीर एक अपवाद था 2019 तक, वो भी ठीक है। और 2019 में जब जम्मू कश्मीर का पुनर्गठन हो गया तो उसके बाद अब जम्मू कश्मीर में भी भारत का ही संविधान लागू होता है, अब उनका खुद का अपना संविधान नहीं है। पहले उनका अपना खुद का भी संविधान एक होता था जम्मू कश्मीर में। तो एकल संविधान ये एकात्मक विशेषता को दिखाता है। अगली चीज पर अगर हम चलें तो संविधान का लचीलापन, पहले हम जब देख रहे थे तो <laughs> ये देखिए, ये लचीलापन दिखाया जा रहा है आपको, जो कलाबाजी खा करके दिखा रहा है ना लचीलापन। संविधान कठोरता और लचीलेपन का मिश्रण है, सम्मिश्रण है। तो कठोर प्रावधान तो हमने देख लिया संघीय व्यवस्था के, लेकिन संघीय व्यवस्था के अलावा जितने भी प्रावधान हैं, जितने भी प्रावधान हैं, वो सारे के सारे प्रावधानों में अगर बदलाव करना है तो सिर्फ संसद की जरूरत पड़ती है। सिर्फ संसद और संसद और संसद और संसद। संविधान संशोधन की शक्ति जो है सिर्फ और सिर्फ केंद्र में निहित है, ठीक है, सिर्फ और सिर्फ केंद्र में। राज्यों से केवल सहमति ली जाती है संघीय मामलों में बस, ठीक है, केवल संघीय मामलों में और कुछ नहीं। कोई भी राज्य संविधान का संशोधन प्रारंभ नहीं कर सकता है, प्रस्तावित नहीं कर सकता है, केंद्र ही प्रारंभ करेगा, यानी संसद में ही प्रारंभ होगा, ठीक है। और जो संघीय व्यवस्था से जुड़ा हुआ कोई मामला नहीं है तो उन पर केवल और केवल संसद ही जो है उसको बदलाव कर पाएगा। तो ऐसे में तो ये लचीलापन जो अगर आप देखोगे, ये ऐसा हो गया कि बहुत सारे हिस्से को संस, जो आ, हमारा संसद है वो अपने दम पर बदलाव कर लेता है और वो भी साधारण बहुमत से भी कर लेता है, ठीक है। जो प्रमुख प्रमुख चीजें हैं जिनको आपने आर्टिकल 368 के अंडर में देखा, उसके अलावा भी भारत के संविधान में बहुत सारे बदलाव होते रहते हैं जो कि साधारण बहुमत से हो जाते हैं, बस उनको संविधान संशोधन के अंतर्गत आप नहीं रखते हैं, ठीक है। अमेरिका के अंदर ऐसा नहीं है, अमेरिका के अंदर जो राज्य है ना वो भी संविधान के संशोधन का प्रस्ताव रख सकते हैं, तो इसलिए वो संघ बोला जाता है, असली संघ। अब भारत में असली जो संघ होगा, असली संघ का मतलब होता है कि राज्यों को बराबर रखा जाए, इक्वल अपॉर्चुनिटी, इक्वल स्टेटस दिया जाए। लेकिन भारत के अंदर सभी राज्यों को बराबर स्टेटस नहीं दिया गया है। कैसे नहीं दिया गया कि अगर आप चाहे राज्यसभा की अगर बात करते, राज्यसभा जो राज्यों का प्रतिनिधित्व करती है, जहां पर राज्यों का रिप्रेजेंटेशन देखने को मिलता है, तो वहां पर सभी राज्यों के लिए बराबर सीटें नहीं है। हमने आधार बनाया जनसंख्या को, तो जिसकी जितनी ज्यादा जनसंख्या उसकी उतनी ज्यादा सीटें, है ना, जिसकी लाठी उसकी भैंस, और जिसकी कम जनसंख्या उसकी कम सीटें। तो जिसकी ज्यादा सीटें होंगी उसकी वैल्यू ज्यादा रहेगी, जिसकी कम सीटें रहेंगी उसकी वैल्यू कम रहेगी। तो भारत में असमान प्रतिनिधित्व है, समान प्रतिनिधित्व नहीं है, ठीक है। किसी को एक सीट है तो किसी को इकतीस सीट है राज्यसभा में। अमेरिका के अंदर समानता है, इक्वालिटी। कैसे? हर राज्य को इक्वल सीट मिलती है। एक राज्य है चाहे वो इतना बड़ा हो या इत्तू सा हो, जो कपिल शर्मा में आते ना दादी, इत्तू सा था तू, इत्तू सा, है ना, तब से <laughs> तो चाहे वो कैसा भी हो, इत्तू सा हो या इत्तू सा हो, ठीक है, इतना बड़ा हो, सबको दो ही सीट मिलती है सीनेट में। अमेरिका का जो ऊपरी सदन है, उच्च सदन, उसको बोलते हैं सीनेट। तो सीनेट में सबको दो सीट ही मिलती हैं, बड़ा हो चाहे छोटा हो, तो वो बराबर प्रतिनिधित्व, हर राज्य को बराबर महत्व मिलता है उससे, ठीक है। किसी राज्य को आप नजरअंदाज नहीं कर सकते। लेकिन भारत में आप देखना, लोकसभा का हो या राज्यसभा का हो, जो बड़े राज्य हैं वही हावी रहते हैं। लोकसभा में अगर सरकार बनानी है ना, तो उत्तर भारत के या कुछ गिने चुने पांच छह राज्य पकड़ लो, उनमें अगर आपकी पार्टी मजबूत है तो आप केंद्र में सरकार बना जाओगे। जैसे उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश, ठीक है, पश्चिम बंगाल, महाराष्ट्र, ठीक है, तमिलनाडु, ये छह सात राज्य पकड़ लो। अगर इनमें कोई एक पार्टी इन छह सात राज्यों में मजबूत है तो वो पूरे भारत की सरकार बन सकती है। बाकी राज्यों का महत्व इतना रहता ही नहीं है। उसका रीजन क्या है कि सीटें कम है, ठीक है, इसलिए उनको भूमिका भी फिर उनके लगता है कि कम है, इसलिए बहुत सारी पार्टियां वहां पर जाना और वहां पर जाकर के मेहनत करना, विकास करना पसंद भी नहीं करती है। इन्हीं राज्यों के अंदर जाकर के अपनी प्रतिस्पर्धा बढ़ाने की कोशिश करते हैं, ठीक है। तो वो असमान प्रतिनिधित्व, समान नहीं है भारत के अंदर, ये चीज आपको समझना है, ठीक है मेरे दोस्त। तो जरा हाउस द जोश तो बता दो यार, थोड़ा तो हाउस द जोश हो जाए। ठीक है, बहुत बढ़िया। ठीक है, चलिए अब अगला आपातकालीन उपबंध, इमरजेंसी प्रोविजन। अब ये भारत में एक ऐसा एक लूप, इसको बोल सकते हैं ना, छुपा हुआ द्वार, एक ऐसा रास्ता, एक ऐसा ट्रिक जिसके लिए आप भारत की संघीय व्यवस्था को एकात्मक व्यवस्था में बदल सकते हैं बिना संविधान का संशोधन कर सकते। भारत में तीन तरीके के आपातकाल बताए गए। राष्ट्रीय आपातकाल आर्टिकल 352 में, राज्य आपातकाल आर्टिकल 356 में, वित्तीय आपातकाल आर्टिकल 360 में, 360 में। ठीक है, अब जब भी आपातकाल लागू होता है, अगर हम बात करें तो केंद्र सरकार के पास सारी की सारी शक्तियां जो है वो आ जाती है राष्ट्रीय आपातकाल और राज्य आपातकाल में। वित्तीय आपातकाल में फाइनेंशियल पावर्स आ जाती है, बाकी चीजें नहीं आती है। लेकिन as a whole overall हम देखें तो जो वित्तीय आपातकाल तो आज तक कभी लगा भी नहीं, सारे के सारे राष्ट्रपति शासन और राष्ट्रीय आपातकाल ही भारत में लगते रहे। तो उन परिस्थिति में केंद्र सरकार के पास सारी की सारी पावर आ जाती है, संसद के पास सारी की सारी पावर आ जाती है, राज्य का कंप्लीट कंट्रोल इनके पास आ जाता है। बिना किसी संविधान का संशोधन करें एकात्मक ढांचा हो जाता है भारत का। ये एक अनोखा प्रावधान है भारत में, विश्व में आपको नहीं देखने को मिलता है। ठीक है, एक विचित्र विशेषता है भारत के अंदर जो आपको देखोगे। ठीक, बिना संविधान का संशोधन करे भारत के संविधान का जो वो है वो संघीय से एकात्मक ढांचे में परिवर्तित हो जाता है। किसी भी संघ में नहीं पाई जाती, पूरे विश्व के किसी भी फेडरल स्ट्रक्चर में ये नहीं है। <laughs> तो यहां से देखने को मिलेगी यार एकात्मक, राज्यों के पास कुछ है ही नहीं। अब दूसरी बात कर लेते हैं नागरिकता की, एकल नागरिकता। अब जो संघीय राज्य होते हैं, जो वास्तविक संघ है, उनमें आप देखना राज्यों की अलग नागरिकता होती है और केंद्र की अलग नागरिकता। जैसे अमेरिका, यूएसए, वहां पर हर राज्य की अपनी नागरिकता है और अमेरिका की अपनी नागरिकता है। तो अप, राज्य की अलग अलग नागरिकता होने का उनको फायदा ये मिलता है कि हर राज्य अपने नागरिकों को कुछ विशेष सुविधा देते हैं, दूसरे राज्यों के नागरिकों को वो सुविधाएं वो नहीं देता है। लेकिन भारत के अंदर एकल नागरिकता है, सिंगल सिटीजनशिप है, ये चीज ध्यान रखना। केंद्र और राज्य दोहरी व्यवस्था जरूर है, दोहरी राज व्यवस्था जरूर है, लेकिन नागरिकता एक ही है, सिंगल सिटीजन है, इंडियन, भारत की नागरिकता है, उसके अलावा और कुछ नहीं मिलोगे, है ना। Proud to be an Indian, उसके ऊपर आपको गर्व होना चाहिए। आप यहां पर कहीं भी कभी भी ऐसा नहीं कहलाओगे कि तुम भाई उत्तर प्रदेश के नागरिक हो, उत्तराखंड के नागरिक हो, हरियाणा के नागरिक हो, महाराष्ट्र के नागरिक हो, एमपी के नागरिक हो ना, बिहार के नागरिक हो ना। आप वहां के निवासी कहलाएंगे, वहां के रेजिडेंट कहलाएंगे कि भाई बिहार के निवासी हो, उत्तर प्रदेश के निवासी हो, महाराष्ट्र मध्य प्रदेश के निवासी हो, हरियाणा के निवासी हो। नागरिक तो एक ही जगह के कहलाओगे और वो कहलाओगे भारत के, इंडिया है, इंडिया।
तो इंडिया के ही सिटीजन रहोगे हमेशा, ठीक है। भारत के अंदर आप कभी स्टेट के नहीं बनो, एकल नागरिकता है। तो ये भारत के संविधान की एकात्मक विशेषता को दिखाता है, ठीक है। संघीय व्यवस्था वाले देश अमेरिका, स्विट्जरलैंड, ऑस्ट्रेलिया, उनमें आपको दोहरी नागरिकता देखने को मिलती है। हाँ, भारत में एक अपवाद था, लेकिन 2019 में जब हमने जम्मू कश्मीर राज्य का पुनर्गठन करके उन दो केंद्र शासित प्रदेश बना दिए, जम्मू कश्मीर और लद्दाख, तो उसके बाद से वो अपवाद भी समाप्त हो गया। अब पूरे भारत में एकल नागरिकता ही रहती है, ठीक है। एकीकृत न्यायपालिका, अब एकीकृत न्यायपालिका का मतलब समझिए कि भारत में अमेरिका की तरह ऐसा व्यवस्था नहीं है कि एक तो संघीय न्यायालय हो गए और हर राज्य का अपना खुद का न्यायालय होगा जो उस राज्य के कानूनों को लागू करेगा केवल, ठीक है, बाकी चीजें नहीं मानेगा। लेकिन भारत में क्या एकीकृत बनाया गया, भारतीय संविधान द्वारा सबसे ऊपर उच्चतम न्यायालय के साथ एकात्मक न्यायपालिका की स्थापना की है, ठीक है। राज्यों के उच्च न्यायालय जो है वो इसी के अधीन होकर के कार्य करते हैं। एकल व्यवस्था जो है वो केंद्र और राज्य दोनों पर लागू होती है, ठीक। जैसे कि अगर हम स्ट्रक्चर दो, ये स्ट्रक्चर बना दिया, भारत का स्ट्रक्चर इस तरीके से, सुप्रीम कोर्ट ने जो कहा कह दिया वो सारी वो बातें सबको हाई कोर्ट को भी माननी पड़ेंगी, जितने लोअर कोर्ट है उनको भी माननी पड़ेंगी। आप अपील करोगे तो अपील करने के लिए लोअर कोर्ट से हाई कोर्ट, हाई कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट में ऐसे अपील करते हुए जाओगे, ठीक। अपना स्वतंत्र अस्तित्व किसी का नहीं है। कोई ऐसे आपको लग इस तरीके से नहीं है कि कोई कहे कि भाई हरियाणा का हाई कोर्ट बिल्कुल अलग है, उसके अपने ही रूल रेगुलेशन है, वो बाकी सुप्रीम कोर्ट और उसके अकॉर्डिंग नहीं चलेगा ना, ऐसा नहीं है। अमेरिका में आप देखोगे दोहरी व्यवस्था देखने को मिलती है न्यायपालिका की, भारत में वैसी नहीं है। अब एक और चीज जो एकीकृत एकात्मक विशेषता, उसको बोलते हैं अखिल भारतीय सेवाएं, ऑल इंडिया सर्विसेज, ठीक। अगर ऑल इंडिया सर्विसेज जैसे देखा जाए तो संघ के अंदर क्या होता है, संघ में केंद्र और राज्य है, तो केंद्र की अपनी सेवाएं होनी चाहिए और राज्यों की अपनी सेवाएं होनी चाहिए, ठीक है। लेकिन भारत के अंदर केंद्र और राज्य की अपनी अपनी सेवाएं तो हैं ही हैं, इनके अलावा अखिल भारतीय सेवाएं भी हैं जो कि पूरे अखिल भारतीय स्तर पर केंद्र के अधीन रहते हुए कार्य करती हैं। अमेरिका में आप बात करेंगे तो संघीय सरकार एवं राज्य सरकारों की अपनी लोक सेवाएं हैं। भारत में केंद्र एवं राज्यों की पृथक लोक सेवाएं हैं, लेकिन इसके अतिरिक्त अखिल भारतीय सेवाएं भी हैं जिनकी तैयारी आप कर रहे हैं, जिसके एग्जाम के लिए आप अभी क्लास ले रहे हैं। आईएएस, आईपीएस, आईएफएस यही तो बनना चाहते हैं। इनके ऊपर कंप्लीट कंट्रोल जो है आप देखोगे तो सेंटर का होता है। इनका चयन कौन करेगा? सेंटर की तरफ से, केंद्र की तरफ से। प्रशिक्षण कौन देगा? केंद्र की तरफ से दिया जाएगा, ठीक है। नियुक्ति आप देखोगे कहां होगी? वो राज्यों में होगी। काम कहां करेंगे? राज्यों में करेंगे, लेकिन पूर्ण कंट्रोल किसका रहेगा? केंद्र का रहेगा। तो ऐसे में राज्यों की शिकायत रहती है कि यार अखिल भारतीय सेवाएं जो है वो संघीय ढांचे का उल्लंघन करती हैं, क्योंकि केंद्र इसके माध्यम से सुपर पावरफुल हो जाता है, ठीक है, संघीय सिद्धांत का उल्लंघन करते हैं। तो ये भारत के एकात्मक ढांचे को दिखाते हैं अखिल भारतीय सेवाएं। अगली चीज पर जाते हैं, एकीकृत लेखा जांच मशीनरी, जो हमारे कैग है, नियंत्रक एवं लेखा महापरीक्षक जो है वो केंद्र और राज्य दोनों की ही खातों की जांच जो है वो कर सकता है। तो ये एकीकृत व्यवस्था जो है वो है, ठीक। इसके साथ साथ राज्य सूची पर भी संसद का प्राधिकार है, वो जो मैंने आपको बता ही दिया था कि पांच अपवाद ऐसे हैं, संसद के पास ये अधिकार है कि पांच अपवादजनक परिस्थितियों में राज्य सूची के विषय पर भी कानून बना सकती है बिना राज्य की परमिशन लिए, ठीक है। एक मामले में तो वो जैसे दो या दो से अधिक राज्य आपस में उनको संसद से आग्रह करे तो उन राज्यों की परमिशन होगी एक तरीके से, लेकिन एक में जिसमें राज्यसभा अधिकृत कर सकती है, कोई अंतर्राष्ट्रीय संधि समझौता लागू करना हो तब संसद कानून बना सकती है राज्य सूची पर, राष्ट्रीय आपातकाल लागू हो, राष्ट्रपति शासन लागू हो, ऐसे समय में राष्ट्र संसद जो है राज्य सूची के विषयों पर कानून बना सकते हैं। बिना किसी संविधान संशोधन के संसद की विधायिका की शक्ति बढ़ जाती है, पावरफुल हो जाती है। तो ये एकात्मक विशेषता है। इसके साथ राज्यपाल की नियुक्ति की बात करते हैं। देखिए जैसे संघ के अंदर आप देखोगे एक सरकार का प्रमुख होता है और एक राज्य का प्रमुख होता है, स्टेट का प्रमुख, ठीक है। तो राष्ट्रपति संवैधानिक अध्यक्ष और प्रधानमंत्री वास्तविक अध्यक्ष, ठीक, तो वो वहां पर काम करते हैं। ऐसे ही राज्यपाल की नियुक्ति हर राज्य के लिए भी एक संवैधानिक अध्यक्ष और एक वास्तविक अध्यक्ष की बात की गई है। संवैधानिक अध्यक्ष होगा राज्यपाल और वास्तविक अध्यक्ष होगा मुख्यमंत्री। लेकिन केंद्र में आप देखना जो संवैधानिक अध्यक्ष है राष्ट्रपति, वो निर्वाचित व्यक्ति है, उसको चुना जाता है। लेकिन जो राज्यपाल है, राज्य का संवैधानिक व्यक्ति है, उसको चुना नहीं जाता, उसको नियुक्त किया जाता है। अब नियुक्त करने में भी किसकी भूमिका? केंद्र सरकार की भूमिका, सेंटर की भूमिका, राष्ट्रपति की नियुक्ति द्वारा उसकी नियुक्ति होती है। राष्ट्रपति किसके कहने पर करेगा? आर्टिकल 74 काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, मंत्री परिषद के कहने पर। तो ऐसे में राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपने पद पर जो है वो राज्यपाल काम करता है और इसीलिए वो केंद्र का एजेंट कहलाता है। केंद्र का एजेंट मतलब जैसे सेंटर कहेगा वैसे करेगा। तो इस माध्यम से सेंटर क्या करता है, राज्यों के ऊपर कंट्रोल करता है राज्यपाल के माध्यम से, गवर्नर के माध्यम से। जबकि अमेरिका के अंदर अगर राज्य के जो प्रमुख हैं, हेड हैं, उनको देखोगे वो इलेक्टेड होते हैं, चुने जाते हैं वो इलेक्शन के माध्यम से, नामांकित नहीं होते। तो ये व्यवस्था भारत की एकात्मक व्यवस्था को दिखाती है, राज्यपाल की नियुक्ति। एकीकृत निर्वाचन मशीनरी का, ये भी भारत की एकात्मक व्यवस्था को दिखाती है, समझिए क्यों? क्योंकि भारत के अंदर संघ के लिए भी चुनाव होते हैं, राज्यों के लिए भी चुनाव होते हैं। संघ और राज्यों का चुनाव जो है वो कौन कराएगा? भारतीय निर्वाचन आयोग करवाएगा। यानी कि अगर आपके लोकसभा और राज्यसभा इनके इलेक्शन तो ये तो करवाएगा ही, आपके विधानसभा के इलेक्शन भी यही कराएगा, विधान परिषद के इलेक्शन भी यही कराएगा, ठीक है। इसके साथ साथ राष्ट्रपति का इलेक्शन भी यही कराएगा। यानी कि केंद्र और राज्य के सारे चुनावों को ये कराएंगे, केवल स्थानीय स्तर के चुनावों को छोड़कर। लोकल गवर्नमेंट के लिए, लोकल गवर्नमेंट के लिए स्टेट इलेक्शन कमीशन बनाया गया है, ठीक है, तिहत्तरवें और चौहत्तरवें संविधान संशोधन से। तो ये एक एकीकृत ढांचे को दिखाता है भारत के अंदर। अब जो निर्वाचन आयोग, भारतीय निर्वाचन आयोग, इसकी स्थापना जो है आप देखोगे वो भी केंद्र के स्तर पर होती है। राज्य इस मामले में कोई भी कुछ नहीं कर सकते। इनके सदस्यों को हटाने में भी अगर बात करोगे तो सेंटर की ही भूमिका है, ठीक है, राज्य इस मामले में कुछ भी नहीं कर सकते। लेकिन अमेरिका की अगर आप देखोगे तो अमेरिका में केंद्र और राज्य दोनों के इलेक्शन के लिए अलग अलग मशीनरी है, तो वो संघीय व्यवस्था रहेगी, कंप्लीट फेडरल। भारत में केंद्र और राज्य के इलेक्शन के लिए केवल एक ही एकीकृत निर्वाचन मशीनरी जो है वो आपको देखने को मिलती है। अब एक और मुद्दा आता है जिसमें आप देखना राज्यों के विधेयक जो है उनके ऊपर राष्ट्रपति वीटो कर सकता है, ठीक है भाई। राज्यों का अपने एक संघीय व्यवस्था में क्या होता है कि राज्य अपने कानून बनाएंगे, अपने विधेयक पास करेंगे, राज्यपाल के पास भेजेंगे, सा, साइन करेगा, कानून बन जाएगा, तो वो वैसा होना चाहिए। लेकिन भारत में क्या होता है कि भारत में राज्यपाल को एक पावर दी गई है कि कुछ पावर दी, या तो कि कोई विधायिका ने, राज्य विधायिका ने कोई विधेयक पास किया, ठीक है, तो वो राष्ट्रपति की परमिशन के लिए उसको सुरक्षित रख सकता है, ठीक। और राष्ट्रपति के पास ये जरूरी नहीं है कि वो जो परमिशन है वो किसी निर्धारित समय अवधि के अंदर दे, लंबे समय तक खींच सकता है, पेंडिंग रख सकता है, खत्म कर सकता है उस मामले को ही, ठीक है। कोई स्वीकृति देना या वापस भेजने का कोई वो नहीं है, ठीक है। एक बार मान लीजिए राष्ट्रपति ने उसको सुधार के लिए वापस भेज दिया और दोबारा तो उस विधेयक को अगर राज्य की विधायिका ने पास दोबारा कर दिया तो दोबारा भी उसको राष्ट्रपति की स्वीकृति के लिए रखा जा सकता है। तो ये कहने का मतलब राष्ट्रपति के पास राज्य विधेयकों पर जो है वीटो का एक पावर आ जाती है। लेकिन अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया में इस तरीके की कोई व्यवस्था नहीं है। राज्य का अपना करेंगे, केंद्र के पास ऐसी पावर नहीं कि विधायिका, राज्य की विधायिका के भी वीटो कर लो। इस माध्यम से क्या हो जाता है, भारत की यूनिटरी पावर आ जाती है, ठीक है। तो ये सारी की सारी चीजें थी मेरे दोस्त। उम्मीद करता हूं संघीय व्यवस्था आपको समझ में आई होगी। थोड़ा सा लंबा चला ये चैप्टर, रीजन क्या था क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट था, थोड़ा लंबा समझने के लिए जरूरत थी। अंतिम 40 चैप्टर जो है ना वो सारे 5-5 मिनट में खत्म होंगे, सिर्फ 5 मिनट, उससे ज्यादा नहीं लेंगे। लेकिन जो शुरुआती 40 चैप्टर हैं मेरे दोस्त वो थोड़ा टाइम लेंगे। उनमें कुछ 1-2 घंटे के भी होंगे, कुछ 20 मिनट के भी होंगे, कुछ 15 मिनट के भी होंगे, कुछ 40 मिनट के भी होंगे, ठीक, उस हिसाब से चलेगा। लेकिन पूरी M. Laxmikanth जो है वो कंप्लीट हो जाएगी आपकी 40 घंटे के अंदर। तो एक बहुत सुपर फास्ट रिवीजन आपका हो जाएगा पॉलिटी में, इससे बाहर कुछ आने वाला है नहीं। इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट नोट्स भी आपके बन गए क्योंकि मेन मेन पॉइंट्स को मैंने डिस्कस किया। अगर आपको फ्री पीडीएफ चाहिए तो ये टेलीग्राम चैनल है, इसको ज्वाइन कर लीजिएगा। यहाँ पर आपको सारी की सारी पीडीएफ जो है वो फ्री में मिल जाएंगी, ठीक है, फ्री पीडीएफ मिल जाएंगी, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी कभी भी। और आपको एग्जाम पास होने तक सारी हर चीज़ में मेरी तरफ से मदद मिलेगी। मेरी सारी क्लासेस का नोटिफिकेशन सब कुछ आपको वहीं मिलेगा। इसका नाम है अनअकैडमी Lalit Yadav की पाठशाला। फिर से बता देता हूं, अनअकैडमी Lalit Yadav की पाठशाला, जाइए और ज्वाइन कीजिए। टेलीग्राम चैनल आपकी सारी समस्याओं का समाधान है। टेलीग्राम पे जाइए, नाम इसको ज्वाइन कीजिए, इस चैनल का नाम है अनअकैडमी Lalit Yadav की पाठशाला, अनअकैडमी Lalit Yadav की पाठशाला, अनअकैडमी Lalit Yadav की पाठशाला, इसको ज्वाइन कीजिए, सब कुछ समाधान आपको मिल जाएगा। अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन लेना है, अनअकैडमी की टीम से बात करनी है, वो सारी डिटेल्स भी आपको यहां पर मिल जाएंगी इसी टेलीग्राम चैनल पर, ठीक है। और अब आप अगर चाहते हैं कि भाई बहुत डिटेल में पढ़ें, एग्जाम क्रैक करें, एग्जाम निकालें ही निकालें, पास करें, तो भाई सीरियस कैंडिडेट जो है आप अनअकैडमी का ऐप डाउनलोड कर लो और अपना वहां पर सब्सक्रिप्शन ले लो, एडमिशन ले लो। वहां पर सब्सक्रिप्शन लेने का फायदा ये होगा कि इंडिया के सारे टॉप टीचर्स, उनमें से मैं भी एक हूं, हम सबकी क्लास आपको मिल जाएगी एक ही एडमिशन से, एक ही सब्सक्रिप्शन से। हम सब लोग मिलकर के आपकी तैयारी को बेहतर बनाएंगे और हम कोशिश करेंगे कि आपको सबसे बेस्ट क्वालिटी, वैसे सबसे बेस्ट क्वालिटी की एजुकेशन है यहाँ पर, इधर ही है, इंडिया के सारे टॉप टीचर्स इधर है। तो आप जब ज्वाइन करेंगे तो आपको सबकी बेस्ट क्लासेस मिलेंगी, हिंदी, इंग्लिश, बाइलिंगुअल तीनों मोड में मिल जाएंगे। यार कोई भी नहीं देते हैं कि एडमिशन लिया और आपको हिंदी में भी क्लास मिल गई, इंग्लिश में भी मिल गई, बाइलिंगुअल में भी मिल गई। आप कहीं और जाओगे तो आपको इन तीनों के लिए अलग अलग पेमेंट करनी पड़ेगी। यहाँ पर तीनों जो मर्जी देखना चाहो दे लो, देख लो एक बार बस एडमिशन लेने के बाद। और किसी भी टीचर से पढ़ लो, कोई भी सब्जेक्ट पढ़ लो, हर सब्जेक्ट के लिए दस दस पंद्रह टीचर है। आपको जिस टीचर से जो सब्जेक्ट पढ़ना है पढ़ो, ठीक है। लाइव पढ़ना है लाइव पढ़ो, रिकॉर्डेड पढ़ना है रिकॉर्डेड पढ़ो। यानी कि एक बार एडमिशन लिया तो आपके लिए इतनी ज्यादा एक्सेस मिल जाएगी जो कहीं नहीं मिलने वाली। और अभी आपके लिए अनअकैडमी पर ऑफर चल रहा है, अगर आप दो साल का या तीन साल का कोर्स लेते हैं, उसको लेने के बावजूद भी आपका एग्जाम क्लियर नहीं होता है, आप UPSC का एग्जाम देते हैं और वो नहीं निकलता है, तो अनअकैडमी ये एश्योरिटी दे रही है आपको, ये आपको श्योरिटी दे रही है कि भाई आपको एक साल फिर फ्री में पढ़ाया जाएगा अनअकैडमी की तरफ से। तो कोर्स जब भी लेंगे अभी फिलहाल तो ये कोड लगा करके लेना जी। देखो जब भी कोर्स लेते हैं ना तो उसमें एक रेफरल कोड जरूर लगाना है, रेफरल कोड का बड़ा योगदान है। तो मैं रेफरल कोड बता देता हूँ, जादू का कोड है ये, L Y L I V E, ठीक है। इसको बोलते हैं code to success, L Y L I V E. जब भी कोर्स लें तो एल वाई लाइव कोड लगा करके लेना, इससे फीस में एक तो डिस्काउंट हो जाएगा, ठीक। दूसरा, जो भी ऑफर चल रहा होगा वो मिल जाएगा। तीसरा, आपको सारे टीचर्स की क्लास मिल जाएगी। चौथा, ट्वेंटी बुक्स का सेट होता है अनअकैडमी की, ट्वेंटी बुक्स, ठीक है, जो हिंदी और इंग्लिश दोनों में अवेलेबल है। कंप्लीट UPSC का पूरा सिलेबस एकदम टॉपिक वाइज मिल जाएगा, सिलेबस के अकॉर्डिंग हंड्रेड परसेंट कवरेज, कहीं नहीं मिलेगा इस तरीके के नोट्स। वो सब आपके घर पर मैं डिलीवर करवाऊंगा फ्री में। आपको बस सब्सक्रिप्शन लेते टाइम ये रेफरल कोड लगाना है, एल वाई लाइव, इधर L Y L I V E, code to success इसको बोलते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट खूबी इस कोड की जो है वो तो आपको भूल गया, आपको ध्यान ही नहीं, मैं बता देता हूँ, वो है पर्सनल मेंटरशिप मेरे दोस्त, पर्सनल गाइडेंस। आप एग्जाम पास करने केवल पढ़ करके एग्जाम निकाल सकते हैं, अगर आपको ये नहीं पता कि आपकी कमियां क्या हैं उनको कैसे दूर करें, आपकी खूबियां क्या हैं उनको और ज्यादा बेहतर बनाया जाए, कब क्या करें कब क्या नहीं करें, ठीक है। अधिकतर मैक्सिमम स्टूडेंट जो अब मात खाते हैं वो इसलिए मात नहीं खाते कि वो पढ़ाई कम करते हैं या दिमाग तेज नहीं चलता, इक्वल सा ही है, चीजें सब आती है। वो मात इसलिए खाते हैं क्योंकि वो अपनी कमियों को नहीं सुधार पाते, अपनी अच्छाइयों को और बेहतर नहीं बना पाते, ठीक है, और कब क्या करना है वो नहीं समझ पाते। उसका रीजन क्या है कि वो काम करवाने की जिम्मेदारी एक गाइडेंस, एक मार्गदर्शक की होती है, एक गुरु कर सकता है ये काम, एक टीचर कर सकता है ये काम, ठीक है। तो इसीलिए वो चीज मैं करता हूं, मेरे सारे स्टूडेंट्स के लिए तो करता हूं। जो भी अनअकैडमी पर सब्सक्रिप्शन लेता है, एल वाई लाइव कोड लगा करके लेता है, ये वाला रेफरल कोड अप्लाई करके लेता है, मैं उनको वन ऑन वन गाइड करता हूं, एग्जाम पास होने तक गाइड करेंगे। आपकी सारी कमियों को दूर करने की जिम्मेदारी मेरी, मैं देखूंगा क्या कमियां कैसे दूर कर सकते हैं। आपकी सारी खूबियों को निखारने की जिम्मेदारी मेरी, मैं निखारूंगा आपको, ठीक है। तो ये सारी की सारी चीजें हैं। अगर आप ये L Y live referral code apply करके कोर्स ज्वाइन करते हैं तो आपको फिर चिंता करने की जरूरत नहीं, आपकी पूरी तैयारी, पूरी हेल्प जो है वो मैं करूंगा। टेलीग्राम चैनल पर अनअकैडमी का मेरा ऑफिशियल नंबर है, ठीक है, अनअकैडमी का मेरा ऑफिशियल मोबाइल नंबर है, उस पर कॉल करना, मेरी टीम आपकी पूरी हेल्प करेगी। अगर आपको मेरे से बात करनी होगी तो उनको बोल देना, वो मेरे से बात भी करा देंगे सब्सक्रिप्शन से रिगार्डिंग। और एक बार जब सब्सक्रिप्शन ले लेंगे इस रेफरल कोड से, उसके बाद आपको डायरेक्ट मेरी पर्सनल डिटेल्स मिल जाएंगी, आप मेरे से पर्सनल ग्रुप में रहेंगे, पर्सनली फिर मैं वन ऑन वन आपको गाइड करता चलूंगा। सबसे इंपॉर्टेंट चीज वही है। तो इसीलिए मैंने इस चीज के लिए इतना समय लिया आपको बताने के लिए, समझाने के लिए कि भाई L Y L I V E code to success है, इसको लगाइएगा। फीस बढ़ने वाली है, ये देख लीजिए, ठीक है। इससे पहले कि फीस बढ़ जाए, ये कोड लगा लीजिए L Y L I V E, इसका यूज कर लीजिए, ठीक। कम से कम फीस में आपका एडमिशन हो जाएगा मेरे दोस्त। तो फीस बढ़ने से पहले ही L Y live code apply कीजिए और फायदा उठाइए। हर हफ्ते नए बैच शुरू होते हैं। और मेरे वो दोस्त जिन दोस्तों को लगता है कि यार सर इतनी इकट्ठी फीस कैसे दें हम, कभी भी कोर्स लेना तो दो साल या तीन साल का लेना, उससे कम का मत लेना। और उसमें भी कोशिश करना कि आइकॉनिक कोर्स मिले। आइकॉनिक कोर्स का फायदा ये रहेगा कि आपको आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस अलग से मिल जाएगी, तो मेंस में अच्छा नंबर आएगा और आप एग्जाम क्वालिफाई कर दोगे। और अनअकैडमी से एक पर्सनल मेंटर भी मिल जाएगा आपको हेल्प करने के लिए। और मैं तो आपके लिए रहूंगा ही रहूंगा, आप एल वाई लाइव कोड लगा करेंगे तो। लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट्स को लगता है कि सर हम इतनी फीस एक साथ नहीं दे सकते, हम महीना महीना करके भी तो दे सकते हैं। तो बिल्कुल दे सकते हो। मंथली ईएमआई का ऑप्शन होता है। मंथली ईएमआई के लिए आपके सामने तीन विकल्प रहेंगे। अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड या बजाज का कार्ड है तो आप खुद से ईएमआई बना सकते हो। लेकिन अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड और बजाज का कार्ड नहीं है, ठीक है, तो आप अनअकैडमी से एजुकेशन लोन ले सकते हो। एजुकेशन लोन बहुत ईजिली प्रोसेस हो जाता है आपके अकाउंट की डिटेल्स के ऊपर। आपके अकाउंट में चाहे एक भी रुपया ना हो, आपने चाहे आज ही अकाउंट खुलवाया हो, आप मेरे से कॉन्टेक्ट करना, मैं करवा करके दूंगा आपका ये, ठीक है। चाहे एक पैसा ना हो, मैं करवा करके दूंगा, वो मेरी जिम्मेदारी, आपकी पढ़ाई पैसे के कारण नहीं रुकेगी, ठीक है। हाँ ये है कि मैं फ्री नहीं कर सकता हूं क्योंकि वो मेरे हाथ में नहीं है, ठीक है। लेकिन मैं आपके लिए क्या कर सकता हूं कि आप किसी भी तरीके के किसी भी बैकग्राउंड से आते हो, आप चाहे आपका अकाउंट होना चाहिए। अकाउंट अगर आपके पास है तो लोन मैं करवा दूंगा आपका। आप कॉन्टेक्ट कर लेना वहां पर फोन करके मेरी टीम से, और या मेरे से उनको बोलना मेरे से बात करवाने के लिए, तो मैं बात कर लूंगा, ठीक है।
तो वो हो जाएगा। उसमें आपको एक लिंक देंगे, उस लिंक के थ्रू आपको पेमेंट करनी होती है, ठीक है। वहां पर अनअकैडमी के ऐप पर डायरेक्ट पेमेंट नहीं होती है। तो वो महीना महीना करके आपके अकाउंट से पैसा कटेगा और कोई इंटरेस्ट नहीं, कोई एक्स्ट्रा पैसा नहीं, एक पैसा एक्स्ट्रा नहीं लगेगा, बहुत ईजी तरीके से ले लोगे, ठीक। लेकिन जब भी उसके लिए लोगे तो लोन के थ्रू लेते टाइम भी लोन की टीम को दो तीन बार बताना कि Lalit Yadav सर का कोड लगाना है, ठीक है। वो नहीं बताओगे तो फिर बाद में प्रॉब्लम होगी। तो रेफरल कोड फिर से बोल देता हूं, L Y L I V E, ठीक है, एल वाई लाइव। जब भी कोड लगाएं तो एल वाई लाइव ही लगाना। अनअकैडमी की टीम से कॉल आए, कहीं से भी कॉल आए, उनको बोलना कि भाई एल वाई लाइव कोड लगा करके लेना है, ये कोड लगा करके कर दीजिए हमारा सब्सक्रिप्शन, आपका हो जाएगा। मैं आपको गाइड करूंगा आगे तक। और बैच जो है हर हफ्ते नए शुरू होते हैं, नया बैच हिंदी इंग्लिश बाइलिंगुअल शुरू होने वाले हैं। जब भी ज्वाइन करोगे तो आपको नया एकदम बिल्कुल फ्रेश बैच मिलेगा, हर बार फ्रेश बैच मिलता है। कभी भी जब भी ज्वाइन करोगे ना, आपको सारी नई सिरे से एकदम बिल्कुल बेसिक से जीरो से क्लास मिलती है, ठीक है। और बाकी तो मैं हूँ गाइड करने के लिए, क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, किससे पढ़ना है, कब पढ़ना है, कितना पढ़ना है, क्या क्या चीज़ें नहीं करनी, क्या क्या चीज़ें करनी, वो सब मैं गाइड करूंगा आपको प्रॉपर वन ऑन वन, ठीक है। तो इससे पहले की फीस बढ़ जाए ले लीजिए। और पंद्रह तारीख को अनअकैडमी का ऑल इंडिया मॉक टेस्ट है प्रीलिम्स के लिए, ग्यारह बड़े बड़े शहरों में हो रहा है, ठीक है। आप ऑफलाइन या ऑनलाइन किसी भी मोड से दे सकते हो। साढ़े नौ बजे जीएस का पेपर होगा, साढ़े बारह बजे सी सेट का होगा। इंडिया के सारे टॉप बेस्ट टीचर्स ने टेस्ट डिजाइन किया है, फ्री है आप सबके लिए, ठीक है। इसका डिस्क्रिप्शन आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लिंक जो है ना इस मॉक टेस्ट का वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर नहीं मिलता है तो मैं क्यू आर कोड आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर डाल रख दूंगा, वहां से वो क्यू आर कोड स्कैन कर लेना। नहीं तो इसके लिए मैंने एक वीडियो भी बना रखा है, मेरे नाम से ये टाइटल डाल करके ढूंढ लेना, उसमें आपको एक क्यू आर कोड मिलेगा, किसी भी स्कैनर ऐप से उसको स्कैन करना, आपको डायरेक्ट लिंक मिल जाएगा एनरोलमेंट का। लेकिन फ्री एनरोलमेंट के लिए आपको कोड लगाना पड़ेगा L Y L I V E, ठीक है, L Y live code apply कीजिएगा, फ्री हो जाएगा, सब चीजें फ्री, सारे टेस्ट एग्जाम के बिल्कुल इतने पास आकर के। सबसे इंपॉर्टेंट चीज यही है कि आप उसको टेस्ट दें, बढ़िया से टेस्ट दें, ठीक है। जितना टेस्ट देंगे उतना आपका एग्जाम क्रैक होने की संभावना जो है वो रहेगी। तो मैं चाहता हूं कि आप लोग इसको अच्छे से तैयारी करें, एक जोश दिखाएं। हाउस द जोश, कैसा है भैया आपका जोश? एक हाई जोश आपको जरूर रखना है, ठीक है। एक बहुत हाई जोश के साथ बने रहिए हमारे साथ और रेगुलर क्लासेस करते रहिए। आपके लिए बहुत सारी क्लासेस रेगुलर इसी तरीके से धुआंधार तरीके से आती रहेंगी। उम्मीद आप सबको क्लास पसंद आई होगी। लाइक शेयर करना और कमेंट करना, चैनल सब्सक्राइब कर लेना, एल वाई लाइव कोड लगा करके कोर्स लेना। आप सबको मेरी तरफ से बेस्ट विशेष शुभकामनाएं। आप सबको जय हिंद, जय भारत, लेट्स क्रैक इट।